ये वीडियो हमें ये दिखाएगा कि जो गिवन Food Item है उसमें Protein प्रेजेंट है या नहीं है। इसके लिए हम क्या करेंगे, जो Food Item है उसका पेस्ट बना लेंगे या उसका पाउडर बना लेंगे और उसको क्लीन टेस्ट ट्यूब में रखेंगे। अब इस टेस्ट ट्यूब के अंदर हम 10 ड्रॉप्स ऑफ वाटर ऐड करेंगे, अच्छे से सेक करेंगे। अब हम क्या करेंगे कि जो हमने टेस्ट ट्यूब लिया था जिसके अंदर Food Item है उसमें 2 ड्रॉप्स कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन की ऐड करेंगे और 10 ड्रॉप्स कास्टिक सोडा सॉल्यूशन की ऐड करेंगे। मिक्सचर को अच्छे से सेक करेंगे। कुछ टाइम के लिए ट्यूब को साइड में रख देंगे। अगर ट्यूब में जो कलर है यदि ये वॉयलेट हो जाता है, इट मीन्स जो आपका Food Item है उसमें Protein प्रेजेंट है।